दोस्तों अभी बात कर रहे तो जो सैमसंग ने ना, उन्होंने डिसाइड किया था कि वन यूआई के अंदर जो स्टॉक ऐप्स आएंगी उसके अंदर वो एड्स दिखाएंगे नहीं। और इसके पीछे का लॉजिक मैंने समझाया था कि शायद सैमसंग अपना आपको एक प्रीमियम ब्रांड दिखाना चाहती है और जो लोग हैं वो ज़्यादा पे करें एक अच्छे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए। तो उसके बाद दिमाग में मेरे ख्याल आया क्यों ना हर कंपनी अगर इस टाइप की अगर चीज़ें करना चालू करे तो क्या आप लोग इसके लिए तैयार हो गए? यानी कि आपको थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ रहे हैं लेकिन आपको बदले में क्लीन stock Android जैसा एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है। चलिए आज इस वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं, पता लगाते हैं आखिर पीछे की सच्चाई क्या है, चल क्या रहा है मार्केट के अंदर, और आप लोग का ओपिनियन ये बात भी अपने नीचे कमेंट बताना ना भूलना। तो वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ कि आखिर जो कंपनीज है इन्होंने अपने फोन की कीमत कम करने के लिए मोबाइल फोन के अंदर ब्लोटवेयर और एड्स को डालना शुरू किया था। शुरुआत में कहानी ये थी कि ब्लोटवेयर का यूज करते थे थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा कमाने के लिए, और जो स्मार्टफोन कंपनीज इन ऐप्स के थ्रू पैसा बना सकती है थोड़ा सा एक्स्ट्रा, यानी कि फोन तो उन्होंने बेच दिया लेकिन इन ऐप्स के कारण और पैसा बना रही। और हाल फिलहाल गूगल ने यह भी बोला था कि अगर आप अपने फ़ोन के अंदर क्लीन stock Android का अगर एक्सपीरियंस अगर आप देते हैं, ब्लोटवेयर्स नहीं देते हैं, तो बदले में हम भी आपको पैसा ऑफर करेंगे एक क्लीन Android के लिए। ये चीज़ गूगल ने करी थी, लेकिन एक बात यह कि जो ऐप डेवलपर है इतना ज़्यादा पैसा दे रहा है आज के समय में कंपनीज को कि कंपनी को काफ़ी ज़्यादा यहाँ से प्रॉफिट हो रहा है। इसके बाद क्या रहता है कि आपको एड्स वाली सिचुएशन देखने को मिलती है। अब एड्स की कहानी देखा जाए तो Xiaomi के साथ आई थी, उन्होंने खुद बोला था कि उनके बिजनेस मॉडल का पार्ट है। अब बात यह रहती है कि Xiaomi के साथ हमेशा से बात जो हमेशा से अच्छी रही वो रही थी कि अफोर्डेबल प्राइस में एक अच्छा स्मार्टफोन बनाते हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ है। और Xiaomi ने तो कई बार पब्लिकली ये भी कंफर्म किया कि पाँच परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन भी नहीं रखते हैं। ये काफ़ी अमेजिंग चीज़ हो जाती है इस बारे में अगर हम सोचें तो कि पाँच परसेंट से कम प्रॉफिट मार्जिन है और फ़ोन की कीमत भी इस कम पर ले जा रहे हो तो आखिर पैसा बना कहाँ से रहा है। तो डेफिनेटली एड्स एक पार्ट है उनके मोनेटाइजेशन वाले सिस्टम का, जिसके अंदर वो मोबाइल फ़ोन के अंदर एड्स और ब्लोटवेयर डाल के ये लोग एक्स्ट्रा पैसा कमाते हैं। और ऐसे जब मेजर क्वांटिटी में फ़ोन्स बिकते हैं और इन सब पे एड्स आते हैं तो कंपनी फ़ोन बेचने के बाद भी पैसा बनाती है। और आज के समय में ऐसा नहीं कि Xiaomi ऐसा करती, ओप्पो के फ़ोन्स के अंदर भी मैंने एड्स देखे हैं, तो काफ़ी सारी कंपनीज है बाकी सारी भी ऐसे एड्स वरना कहीं ना कहीं देती हैं। सैमसंग के वन यूआई में देखने को मिले, रियलमी यूआई के अंदर भी ब्लोटवेयर है। हर किसी ऐप के अंदर या फिर हर किसी यूआई के अंदर आपको ब्लोटवेयर या एड्स कुछ ना कुछ छोटी छोटी चीजें देखने को यहाँ पे मिलती है। अब देखा जाए तो यहाँ पे जो कहानी थी वो उस तरीके से चल रही थी। अब बारी आती है यहाँ पे लोगों की। अब लोगों को क्या, आज के समय में हर फोन के अंदर उन्हें बेस्ट पॉसिबल स्पेसिफिकेशन चाहिए, क्योंकि मार्केट में एक छोटी सी चीज बन गई है कि अगर आपको सस्ते में अगर अच्छी स्पेसिफिकेशन नहीं मिले तो वो यार ओवर प्राइस्ड फोन होता है, और हर कोई चाहता है कि सबको सबसे कम प्राइस में सबसे अच्छी स्पेसिफिकेशन मिले। और लोग जो पैसा देना चाहते हैं ना वो हमेशा देना चाहते हैं आपके हार्डवेयर के लिए, ना कि कभी सॉफ्टवेयर के लिए। नोकिया का फ़ोन काफ़ी महंगा रहता है लेकिन उसके अंदर stock Android का अच्छा अपडेट का सपोर्ट देखने को मिलता है, काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी देखने को मिलती है, लेकिन फ़ोन की कीमत काफ़ी ज़्यादा रहती है, इसलिए काफ़ी सारे लोग उसे यहाँ पे पसंद नहीं करते हैं।
और मार्केट में देखा तो वन प्लस है जो कि आपको एक क्लीन एक्सपीरियंस देती है, यहाँ पे बात करें मोटोरोला है वो एक क्लीन देती है, और नोकिया, इनके अलावा कोई भी ऐसी कंपनी नहीं है जो यहाँ पे प्रॉपर क्लीन एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको देखने को मिले। अब बात की जाए यहाँ पे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें चल रही है, जैसे कि आप लोग भी चाहते हैं कि आपको एक ऐसा फ़ोन मिले कि उसकी कीमत कम से कम हो और उसके लिए आप ज़्यादा पैसा देना नहीं चाहते, और कंपनी को ही मालूम है कि फ़ोन की कीमत अगर उन्हें कम करनी है तो हार्डवेयर की कीमत वो कम कर सकते हैं सॉफ्टवेयर के दम पे, और इसलिए आपको एड्स वगैरह देखने को मिलते हैं। लेकिन क्या हो कोई ऐसी सब्सक्रिप्शन सर्विस या फिर कोई ऐसा पेमेंट मॉडल आ जाए कि हालांकि आपको एक सिस्टम देखने को मिल रहा है जहां पे हम आपके एड्स वगैरह डिसेबल कर सकते हैं, लेकिन आपको प्रॉपर क्लीन stock Android जैसा एक्सपीरियंस चाहिए, आप उसके लिए पे कर दो और आपको एक बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। बिल्कुल मतलब एक इस टाइप का मॉडल कि कंपनी दो टाइप के फोन बना रही है, एक सस्ता फोन बना रही है, एक थोड़ा सा महंगा फोन बना रही है, या फिर उसी फोन के अंदर एक ऑप्शन दे रही है कि जहां पे आप कंपनी के उसी फोन के लिए थोड़ा सा और एक्स्ट्रा पे कर दो और आपको एक क्लीन एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, ब्लोटवेयर फ्री और जो एड फ्री एक्सपीरियंस होता है वो जनरली ब्लोटवेयर यहाँ पे रिमूव किए जा सकते हैं, कंपनी उसका ऑलरेडी ऑप्शन देती है और एड्स रिमूव करने का भी ऑप्शन देती है। हालांकि ये जो चीज़ें रहती है कुछ कुछ फोन में काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है और अभी हाल फिलहाल Xiaomi ने काफ़ी ज़्यादा ईजी कर दिया अपने फ़ोन के अंदर से ब्लोटवेयर डिसेबल करना। लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है, क्या आप लोग किसी अच्छे Android एक्सपीरियंस के लिए थोड़े ज़्यादा पैसे पे करना पसंद करोगे? ये एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में मतलब मैं आप लोग की राय भी जानना चाहता था। मतलब कि मैक्सिमम जो लोग हैं वो ये चाहते हैं कि फ़ोन उन्हें कैसा भी मिले, मतलब सॉफ्टवेयर उससे कैसा भी मिले, लेकिन हार्डवेयर फ़ोन के अंदर उन्हें काफ़ी अच्छा चाहिए। और इसलिए जो लोग हैं वो चाहते हैं कि हार्डवेयर की कीमत कम से कम देखने को मिले और सॉफ्टवेयर कैसा भी हो चल जाए। ये एक चीज़ जो है ना वो मैंने काफ़ी मेजोरिटी लोगों के अंदर देखी है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसी के साथ ही बारी आती है सॉफ्टवेयर अपडेट की। अब हमें मालूम है कि मोबाइल फ़ोन बनाना काफ़ी ज़्यादा कठिन चीज़ होती है और बजट फ़ोन बनाना तो उससे भी ज़्यादा, क्योंकि बजट फ़ोन में सिर्फ हार्डवेयर की कीमत काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, सॉफ्टवेयर के लिए ज़्यादा पैसा बचता नहीं है कंपनी के पास। और इसलिए आपको जो बजट Android phones होते हैं उनमें ज़्यादा सॉफ्टवेयर अपडेट्स भी आपको देखने को नहीं मिलते, क्योंकि कंपनी ने उसमें सारा जो खर्चा कर दिया है ना वो उसके हार्डवेयर पे कर दिया है और सॉफ्टवेयर के लिए उनके पास पैसा बचा नहीं। अगर वो सॉफ्टवेयर पर भी खर्चा करना स्टार्ट कर देंगे तो डेफिनेटली वो प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे। ये एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। इसलिए आपको काफ़ी सारे बजट और मिड रेंज फ़ोन में Android अपडेट काफ़ी ज़्यादा लेट देखने को मिलते हैं और काफ़ी बजट फ़ोन्स में तो आपको देखने को मिलते भी नहीं है। अब इसके लड़ने का भी एक सॉल्यूशन यही है कि एक्स्ट्रा पैसा पे करो, कि अगर आपको एक लंबा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस चाहिए तो आप उसके लिए पे कर सकते हो। मतलब आप इसे ओएस के लिए पे करने वाली चीज़ समझो, जैसे कि जो लोग रहते हैं ना विंडोज़ 10 के लाइसेंस के लिए यहाँ पे पे करते हैं, ऐसे ही Android के लिए भी कि अगर आपको एक Android का अपडेट आया नहीं, अगर आपको ये चीज़ चाहिए तो आप इसके लिए एक्स्ट्रा पैसे दे सकते हो। ये भी एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। तो कहने का मतलब है कि क्या लोग इस टाइप की चीज़ें देंगे, क्योंकि अभी के समय में प्रॉब्लम पता है क्या है, सबसे बड़ी दिक्कत है कि लोग चाहते हैं कि उन्हें एक ही बार पैसा दे और उन्हें हमेशा अच्छा सॉफ्टवेयर सपोर्ट देखने को मिलता रहे, और एक बार जो उन्होंने पैसा दिया ना उसके अच्छे तरीके से यहाँ पे वैल्यू फॉर मनी मिले, यानी कि अच्छा Android का एक्सपीरियंस भी मिले, अच्छे तरीके से अपडेट्स भी देखने को मिले। ज़्यादा पैसा डालने कोई मतलब बनता नहीं है। और जब भी कोई कंपनी अपना कोई ऐसा फ़ोन निकालती है जिसके अंदर सॉफ्टवेयर अच्छा रहता है, या फिर वहाँ पे अपडेट्स अच्छी रहती है, तो वहाँ पे कीमत थोड़ी सी यहाँ पे आप ज़्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जैसे बात करें सैमसंग में, सैमसंग के काफ़ी सारे फ़ोन्स में आपको सॉफ्टवेयर अपडेट बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से देखने को मिलता है, लेकिन ये है कि कई बार उस प्राइस पॉइंट पर उससे अच्छा हार्डवेयर आपको उतना अच्छा देखने को नहीं मिलता, यानी कि हार्डवेयर में लोग कभी-कभी थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग कर जाते हैं। लेकिन बात करें सॉफ्टवेयर की तो सॉफ्टवेयर में ये लोग अपडेट वगैरह बहुत अच्छे तरीके से यहाँ प्रोवाइड करते हैं और लंबे समय तक सॉफ्टवेयर अपडेट देते हैं जो दूसरी कोई कंपनी यहाँ नहीं दे पाती। और अभी के समय में वन यूआई में एड्स वगैरह आ रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में वन यूआई के जो एड्स हैं वो भी कंप्लीटली अगर रिमूव हो जाते हैं तो एक काफ़ी अच्छी चीज़ होगी और सैमसंग के एज में काम करेगी। और यही लग रहा है कि सैमसंग यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ ट्राई करने की कोशिश कर रही है, क्या लोग ज़्यादा पैसा पे कर सकते हैं बेटर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए, और अगर सैमसंग की चीज़ें अगर ये हिट हो जाती तो शायद हमें दूसरी कंपनीज भी यही ट्रेंड फॉलो करते हुए देखने को मिले। तो at the end of the day फिर क्या रहेगा कि जो जो कंपनी के जो महंगे वाले फ़ोन्स रहते हैं उनके अंदर आपको अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, और कंपनी अब ये करेंगे कि प्रीमियम एक्सपीरियंस देने के लिए आप लोगों से थोड़ा सा ज़्यादा चार्ज करेंगी। हो सकता है कि उन फ़ोन्स में फिर आपको उतनी अच्छी स्पेसिफिकेशन, उतने अच्छे फीचर्स देखने को ना मिले, लेकिन Android का एक क्लीन एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा और एक एड फ्री एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। शायद हम इसी एक डायरेक्शन के ऊपर आने वाले समय में मूव कर, और शायद यही चीज़ आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है कि यानी कि अगर आपको एक सस्ता फ़ोन लेना है तो वहाँ पे आपको सेक्रीफाइस करना है यूज़र एक्सपीरियंस पर और अपडेट पे, लेकिन अगर आप एक महंगा फ़ोन ले रहे हो तो हो सकता है हार्डवेयर उसमें उस लेवल का नहीं मिले, लेकिन ये हो सकता है कि आपको सॉफ्टवेयर उस लेवल का मिल जाए कि आपको बराबर अपडेट देखने को मिल रहे हैं, बराबर जो क्लीन एक्सपीरियंस होता है Android का वो देखने को मिल रहा है। इवन बात की जाए तो शायद ये चीज़ यहाँ पे सही भी हो गई है। जैसे हम बात करें नोकिया का, काफ़ी एक अच्छा एग्जाम्पल है कि नोकिया अब देखा तो मार्केट शेयर काफ़ी ज़्यादा कम है, लेकिन अपने stock android के लोग ज़्यादा चार्ज करते हैं। ऐसे ही बात करें वन प्लस की, वन प्लस ने भी अपनी एक अलग पहचान बनाई है मार्केट में, लेकिन उसका जो मेन हथियार है वो है ऑक्सीजन ओएस, और जब तक ऑक्सीजन ओएस क्लीन रहेगा तब तक वन प्लस उसे अच्छे तरीके से चलाती रहेगी, भले ही उसे वो कलर ओएस के साथ किस तरीके से भी मर्ज कर दे, लेकिन जब तक उसके अंदर एड्स वाली प्रॉब्लम नहीं आ रही है तब तक जो वन प्लस है ना वो अपने आप को थोड़ा सा प्रीमियम यहाँ पे प्लेस कर सकता है और यहाँ पे अच्छे तरीके से अपने फोन्स को बेच सकता है। तो देखा तो काफी इंटरेस्टिंग कहानी चल रही है। बाय द वे आप लोगों से एक मेरा एक सवाल है कि क्या आप लोग सिर्फ फोन लेते समय से स्पेसिफिकेशन वगैरह भी देखते हो या फिर सॉफ्टवेयर वाला जो हिस्सा है वो भी देखते हो? क्योंकि अभी के समय में देखा जाए तो सॉफ्टवेयर में तो आपको ब्लोट या एड मैक्सिमम फोन्स के अंदर देखने को मिलते हैं, लेकिन अच्छी बात यह भी है कि आपको ब्लोटवेयर हटाने का भी ऑप्शन मिलता है और एड्स होते हैं उन्हें डिसेबल करने का भी ऑप्शन मिलता है। लेकिन बस एक छोटी सी चीज़ आती है अपडेट्स की। अपडेट्स अभी भी देखा तो काफ़ी सारे फ़ोन में उतने अच्छे तरीके से यहाँ पे रोल आउट नहीं होती हैं, और अगर जब भी रोल आउट होती है तो यहाँ पे आपको कुछ बग्स वगैरह भी देखने को मिलते हैं। तो फिलहाल के समय में ये कुछ कहानी चल रही है इनके बारे में। तुम जाते जाते मेरा आप लोगों से एक सवाल है, क्या आप लोग एक्स्ट्रा पैसा पे करना पसंद करोगे बेटर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए? बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.